स्वागर दोस्तों आज के एक और बहतरीन बीजे मेंस की वीडियो में कल की वीडियो नहीं आए पर आम सोरी एंड उसका मैं भुकतान कर रहा हूं लडी यह जो भूत ही मेरा पीछा नहीं चोड़ रहा है तो भाई आज हम देरी बिल्कुल नहीं करेंगे सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं डे नंबर तीन ओफ दे सर्वाइवर वीड चलिए शुरू करते हैं तो बैस गया है जो बिल्कुल पिकार्ट की अपार्टमें बिल्डिंग के अंदर काफी अची पाइड हुए थी काफे लिए वर्सिस पिलिप्लेट के बीच में चाहा पर विल्कुल यहां पर ओजी काली प्रेशन पे देखने को मिला था हरू लास्पे प्रेशन पर देखन लेकिन लेकिन यह पाइंट लेने का पूरा मन है चारों सरफ से करते बहुंड डेश्टों पीचे से कवर्ज देंगे जस्तिन यहां पर नेट करते वे नकुल पे नकुल को डाउन किया गया आपिनेट से अब रोनी पाजी अगेले बचे है अबनी टीम से क्या रोनी पाजी कुछ कर पाएंगे यहां पर एंद जवाब इस नो चारों प्लेयर्स को यहां पर फिनिश कर दिया गया है मोगो के द्वारा मोगो का भी बिल्कुल पीटी पर्फों में चल रही है वहाई द्यार नो इस एक्पेक्टेशन बहुत हाई रहती है हर प्रमिट में रहती है कि अब कंबेक आएगा अब कंबेक आएगा समस्दों के द्वारा दो प्लेट का पे डाउन कर दिया गया है लेकिन एक मोगो का भी डाउन है जोनथन के ओपर यहां पे क्लोजिं किया रहेगा डेस्टों क द्वारा बहुत ही पढ़िया बैस की ट्रेट पॉनियन देखने को मिला भाई जोनी की एल्थ बहुत जादा लोग लेकिन यहां पे शोगन भी फिनिश कर दिया जाएगा एड्मिनो के द्वारा गोडल को मिलती है चाथ पिनिशिद एड्मिनो ने बहुत बढ़िया तीम प इस में बापगन है लेकिन यहां पर फैंटम को नॉख कर दिया जाएगा मोली से लोजन करेंगे एंटीटी के प्लेयर से का रोक रेडेटिंग की हैं सोड़ी सी लगव को हील करके जाना चीए लिघ्टी हो सकती है फिरी फी क्लोजन करती हैं प्रॉपर क्लोजइन करने के ब प्राइड पाल प्रापाम कर दिया गया उने रो लेकिन क्या रेडं को मिल नहीं को अफिक द देखने कचंज आपने है पने को ओके और बहुत करो थी आल पर लो कर दिया गया क्या डाउन किया जाएागा लेकि नहीं डाउन ही किया गया अब सिच्वजू dual कर दिया गया है पन्क के द्वारा सो अमराज यहां पे ख स्कांद करेंगे लास ब्रवेट नहीं रहे तो लेकिन है गोडल वक्सिस एक टीम अपने को देखने को बिलेगा को है डव्लू एस्बी के गोड़ ने आप जोनी को डाउन कर दिया है टी वर्सिस पीछ में कहां से आगे बोड्स पैस की डेट पंक को भी आपने को भी डाउन कर दिया गया है यहां जब आप बोड़ को खोते हुए मीनो यहां पर मेंटी को डाउन करेंगे जीगोड एंड मीनो दो प्लेर सी आपर सब्राइब करेंगे अपनी टीम से पहतरी इन गृणिटप लेकिन नहीं डेमिज कैसे नहीं पड़ा पैस्टिया थड़ा अवर कू कर दीगा है मीनो की भी यहां पे तीन फिनिश हो चुग है दोस्तों डूओ अलाइव है जिगोड वर्सेज जिगोड और एडविनो दो प्लेयर अपनी टीम से बचते हुए अपनी टीम की कमान समानते हुए यहां पे अब 19 प्लेयर साथ टीम में स्टेज 6 जो है वो बन चुकी है दोस्तो प्लेयर को प्लेयर को मीनो को फिनिश कर दिया गया है टीएफ के द्वारा मैक्स के अगर बात करें तो एक्वानोक्स को फिनिश कर दिया गया है बीस्ट को भी आपनोक्स किया गया फाइट साथ एंटिडी को बीटी तो है जोन में जाने की ट्रोई जाही नहीं पाएगा अ असलग आने ही नहीं देगा ब्रदार ग्लोबल इस्पोर्ट्स का चिकन देखने को मिलेगा क्या आपने को सौमराज के बतने के कोई भी चांत रही जों से हैं आप इलिमिनेट होएंगी चार टीमें अलाइव को टीएफ के ऊपर पूरा सरकल अभी भी काइंड ओफ देगा है के उपर अच्छा सरकल बना हुआ है ठीक है तब तक दर शे पाच चार चार भी ठीक है चार भी मिलते हैं वह बात लगे इनकी फिनिश पुइंट एक भी नहीं है वह भी बात हमें देखनी पड़ेगी डैट्स वियर्ड मैक्सी ने मैक्स को फिनिश कर दिया यहां पे पियर अब देखते हैं प्योर त्रीविदी अब अब्विसली भाई अपनी पुच्छर बॉइंट निकाला प्रेंग निकाला क्या टी एफ यह मैच को निकाल पाएगी दोनों ही टीमों का एक एक प्लेयर डावना विपलाल टूए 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 सिच्वेशन निज्वेशन इमिनेट करेगी ग्लोबली स्पोट्स तो यह 3v3 के अंधर टीए पाइट रीन चिकंटेनर एज दूए गुट इन टीम पॉरेवर अच्छा है बाई गुर्गन आइम हैपी पर एच बाई एच बाई एच वन अफ दे रियलोगी तो दस्तों आईए यहां पर देखते हैं प लगने ग्लोबली स्पोट्स की बाउंटी भी लिया तो टेम फोरेवर इड़े गुट जोग तो आईए चलते हैं अगले मैच के और टेकते हैं अगले मैच में क्या सीन वनता है ले बैस कि नच शैडव ने जी दिदिया अंधर को बूम आज गी हंटर्स का यहां पर बूम बसी साइज फोर्ट्स वर्सिज आरजी इसकी टैंट उबर से कार्पीडियम वर्सिस द्लेसबी यहां पर देखने को मिलेगा यह तो हमेशा की है यह अगर यहां पर कार्पीडियम को एलिमिनेट कर दिया डवलेसबी ने तो बाउन्टी पॉइंट्स बिलेंगे उनको तो गुस्ते हैं तो DBS है वहीं सामने DBS है वहीं DBS पुकार ब्रादर इट्स गॉइंग टू अले बैंस क्यांक WSB ने भई गोड़ ने कर दिया कार पीडियम के तो लग गए कार पीडियम के लग गए है मैक्स ने आप एक किस तरीके से कुछ तो किया है लेकिन सिटुएशन अब भी भी खराब ही है दोस्तो 1-1 की सिटुएशन यहाँ पर बस्ती है लेकिन क्या गबला पोई मार देंगे गबला पोई डोट बचा था भाई पहुत बढ़िया एक शोटगन से दिया भाई S987 का एक कड़क शोट उपर से रेवन वर्सिस गोडलाइक भी अपने को देखने को मिलेगा पावर प्ले अभी भी जारी है दोस्तो 3 मिनिट का पावर प्ले अभी भी बाकी है फर्स जोन साला ख़तम भी नहीं हुआ है साइकिन जोन बना भी नहीं है पावर प्ले इस टिल ओन एंड ओनली 40 प्लेयर था राइक सिर्फ 40 प्लेयर इनना है दोस्तो हर एक प्वेंट जो इस पावर ले के अंदर निकलता है वो बन जाता है दो समझे आप कितनी मैटर करती है यह चीज़ हर एक टीम के लिए जो भी खेल रही है इस ग्लोब्य में रेवन वर्स गोडलाइक की यह फाइट क्या अंजाम हमें देखने को मिलेगा एडमिनो को यहाँ पर डाउन कर दिया गया है हलक को यहाँ पर डाउन कर दिया गया है जोननतन के दोरा ट्रेड लिया गया हलक को फिनिश के आगया क्या एडमिनो को यह रेज मिलेगा यह परेज मिलेगा कोई परिशानी नहीं है त्रीवी फॉर की एस सिचुएशन गोडलाइक वर्स रेवनी स्पोर्स जीगोड को यह पर डाउन कर दिया गया यह बहुत ही गलत एक नोक था भाई सिचुएशन वापिस से थ्रीवी थ्री की बनती भी बैंस क्यां कि नेड को ज़्यादा बड़ी है नहीं कर रहा है जोननतन ने आप रीपर को डाउन किया हांजो की यह बहुत जाद लो एम गोड अपनी टीम को समाल पाएंगे नहीं वो तो समय के साथ ही पता लेगा एम गोड देखो ना बढ़ी का वैटा है बैंस क्या नाइस वा अच्छी देगा वैटा है अगर जोनी को पता रहा लेकिन तो बीटियो जाईगी ले बाई पुश बनता हुआ एडमिर आपे स्पोर्ट करते हुए फिनिश करते हुए एम गोड की पोडिशन रखी की रखी रह गई हांजो वर्सेज गोड लाइक अमे देखने को मिलेगा बचने के कोई भी चांस नहीं बिकोज तीनों ही पत्ठों के पास थी यहां पे शॉट गन एड़ एस्टरल के अड़ीएस का आपको पता ही है एक शॉट चाहिए होता है बस सिर्फ एड़ आईकु सोल का में अब आगमन देखने को मिलेगा पॉर भी तरी के सिट्वेशन गोड लाइक वर्सेज आईकु स देखो गोडलाइक ने यहां पर आट पॉइंट निकाल लिए लेकिन अब आईकु सोल को अपने च्छै पॉइंट चीए भाई में बात यह है लेकिन क्या गोडलाइक मुकर पाई की शीर को एक को फिनिश किया गया आपे नकुल को नो किया गया लेकिन फिनिश नहीं हुआ इस पावर प्ले के अंदर बिकोज दोनों ही टीमों को फाइदा मिलेगा फाइट कॉंक्लीड होने के बाद रोनी बाजी सोमे एंड जोकर वही मानना की कमी खल रही है थोड़ी सी क्योंकि आईकु सोल एक ऐसी टीम है बहां इसके हैं जो सिंगल हैंडिडली डोमिनेट कर द के बाद यहां पर सोमे के इंट्री सोमे इस वेरी गूट प्लेर एज वेल लेकिन मानना दब्रेइन इस नोट एर तो मैं जाता हूं कि मानना की हमें वापती जल्दी देखने को मिले ताकि मजा है वह वो वन साइड डॉमिनेशन कभी-कभी हमें देखने को मिलती है ये टीम से फुल भुंबं वो हम में जरूर कर रहे हैं तो कर रहा हूं क्या आप लोग मिस कर रहे हो बताइए है क्या आप मिस्स कर रहे हूं यहां पर चल रहा है वहां पर वसिस्ता वरसिस गोड लाइक अपने को देखने को मिलेगा और चाहर टीमों की बसर तो सिर्फ यस्ताय में चल रही है इतने बडे सरकल में चल रही है यार बहुत गलत बात है ले ऑइधाई फ्यूरी को डाउन किया रहेगा फ्यूरी के बचने के बोहत कम चांट वह था पूल ओ पूरा और दोनो निकुलो और महाँ से और वसिता भाई जलदी को लाइग नींस sind चल रहा है से मरेगा लेकिन नहीं टूविवन की सिचुएशन बनेगी एंड यहां पर लास्ट प्लेयर को भी टीजएड के अलिमिनेट किया जाएगा काईलो को भी अलिमिनेट किया गया टीजएड यहां पर अलिमिनेट होती हुई आई कुल सोल दो फिरिशिस के साथ टीजएड को एलिमिनेट करती है थेजएड फिलेयर बचहे है और फिद सरकल में ठीक है बस ठीक ही है थेज़िए इस सरकल में ठीक है इट्स नोट मलब जितना होना जी उतना इंटेंस नहीं है बड़ ठीक है मैकसी अकेला यहाँ पे बचा है 5th circle closing कर रहा है उसको अगर zone में आना है तो बहार है आराम वसी सापस्स का 2 players को यहाँ पर down कर दिया गया secret को भी यहाँ पर down कर दिया but secret यहाँ पर zone से उन फिन्नों को है उसको finish करना पड़ेगा नहीं तो bounty के कोई भी chance नहीं बनेगे भाई तुम्हारे फैस की टैंट बॉंटी यहां पे नहीं मिलेगी जो नजरे थी उनके उपर कॉंसरेंटी गड़ रखी ती इस प्री मैं लाइनप अभी कोई बॉंटी नहीं मिली यह वह एक ओर पठ्था भी अगर यहीं मारते ना तो इनको बॉंटी मिलती है एड्मिनों यहां पे अकेले बस्ते माई अपने टीम से पंक एंड जोनाथन को नोक कर दिया गया है लेकिन क्या एड्मिनों यहां पे आरू को नोक कर पाएंगे जवाब इस नो सवाल और जवाब दोनों ही बहुत जल्द मिल गए अपने को मीनों को भी यहां पर फिनिश किया जाएगा ओजी के चार प्लेयर अभी वी अलाइव सरकल में अच्छी जगह है उनके पास लेकिन क्या वो चिकन इस मैच को कंवर्ट कर पाएंगे सवाल सिर्फ इस तना ही लेकिन आरजी वर्सिज अपने को देखने को मिलेगा और जी के बहुत ही बेकार यह पोजिशन अपने को देखने को मिलेगी नेट से सीधे फिनिश किये जाएंगे आरजी के प्लेयर वाइपर अकेले अपनी टीम से बस्ते हुए नेट जाएगा और फुल बूम बाम वाइ वाइपर के उपर नेड आएगा और वाइपर को एलिमिनेट कर दिया रहाएगा फिरिश अब रो कोई सीन आरजी का नहीं बसता है यहाँ पे पूर भी तरी की यह सिचुएशन अपने को देखने को मिलेगी दोस्तों गोड रेंड वॉर्स जिस ओजी पर भी एक नेड लेकिन यहाँ पे नेड पहुचेगा नहीं वेरोन का लेकिन क्या एके का नेड पहुचेगा क्या एके का नेड पहुचेगा नहीं एके को डाउन किया गया है यहाँ पे फेंटम ने क्या आतंकी को भी डाउन करेगे लेकिन 3-2 की ए सिचुएशन मनती हुई गोड रूइन के 12 फिन यहां पर ओरोल स्टेंडिंग्स का समय आ गया है एंड ओरोल स्टेंडिंग्स में यहां पर बाउंटी की टीम्स में नज़र आएंगे टॉप पॉर में नज़र आएंगे रेवन क्लोबल एस्पोर्ट पहुत ही ज्यादा करीब बहुत करीब रेकनिंग टीम बोड लाइक भी ज्यादा दूर नहीं है डबलेज़ विएमिंग्स पॉइंट पे एंड आईकुसो 31 points पे Carnival with 22 यार तो भी वेरी ओनेस टोप पॉर के लावा कुछ भी मैंटर नहीं करता है इन स्टेंडिंग से बिकोज यह जो टोप पॉर टीम्स है इन पे रहेगी बांटी पॉइंट नमबर वन एंड यह टॉप चार टीम जो लास्ट में टोप टार टीम रहेगी वो यहां पर जाने वाली हैं डाइक्ट ग्रैंड फाइनल स्में मोस्ट विकेट प्लेयर आज जो रहा है वो रहा है नकुल ओ मैंगाड फिलाल के जो मुस्ट विकेट प्लेयर वह अपना हम देख सकते स्क्रेंट पर आप नधू की सब्सक्राया है मैक्सी मैक्स और अक एंन घंघ औ प्लेयर ओप अगर हम देखे तो बनता है यहां पर जोनाथन जोनाथन बैक उन ट्रैक में बोलूँगा अभी मैं नहीं बोलूँगा की बैक इंड फो में वोल टीम बट यार उनर राइट ट्रैक राइट नाओ उनकी पर्फॉमेंस इस ड्रैक्शन में जा रही है तैट्स प्लेयर हमेशा यह बोलते रहते हैं कब चीज़े इदर उदर हो जाए क्या बता है